Next question 2017 में NEET में पूछा गया है। Question says two blocks A and B of masses 3m and m respectively are connected by a massless and inextensible string. The whole system is suspended by a massless spring as shown in the figure. The magnitude of acceleration of A and B immediately after the spring is cut वो क्या होंगे हमसे पूछा गया है। और हमारे ऑप्शन है g by 3 comma g या फिर g comma g, g by 3 comma g by 3 या फिर g comma g by 3। ये सवाल जो है ये लेजीनेस ऑफ स्प्रिंग में है, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है और उसको करना बहुत आसान है। मैंने कई बार नोटिस किया स्टूडेंट इस तरह के सवाल लेके घबरा जाते हैं, पर मैं आपको इससे सवाल करने का तरीका भी सिखाता हूँ, बहुत आसान सवाल है। ऑलराइट, सिंपल बेसिक्स पे इसको सॉल्व करेंगे। ऑलराइट, तो अपना सिस्टम कुछ इस प्रकार है कि ये आपका एक ब्लॉक ए है और ये दूसरा ब्लॉक बी है। उनको एक आपका स्प्रिंग जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट लेट से के है उस पर लटका रखा है। इसका मास 3m है, इसका मास m है, ये आपका बी ब्लॉक है। और हमने इस रस्सी को अब कट कर दिया, इस स्ट्रिंग को कट कर दिया और just after cutting the string हमें दोनों ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन बताना है। ऑलराइट, सो इसको करने का तरीका यह है कि यहाँ पे हम FBD बनाएंगे, फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे दो बार, बिफोर स्ट्रिंग is cut और आफ्टर स्ट्रिंग is cut. उसके बाद हम यूज़ करेंगे F is equal to ma दोनों ब्लॉक्स के लिए और अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है, सो सबसे पहले हम FBD बनाते हैं बिफोर का, बिफोर स्ट्रिंग is cut. तो अगर बिफोर स्ट्रिंग is cut यहाँ से नीचे से चालू करते हैं, इसके ऊपर अगर फोर्सेस देखेंगे तो नीचे तो लग रहा है mg और ऊपर लगा है एक फोर्स जिसको आप बोलेंगे टेंशन। और क्योंकि ये इक्विलिब्रियम में रेस्ट पे है तो हम ये कह सकते हैं कि tension will be equal to mg, तो टेंशन की वैल्यू mg के बराबर होएगी। ऑलराइट, इस वाले ब्लॉक के ऊपर देखेंगे तो इसका मास 3m है, इसके ऊपर नीचे एक फोर्स लग रहा है जिसको आप टेंशन कहेंगे, प्लस mg, sorry 3mg, 3mg इसका अपना ब्लॉक का फोर्स यहाँ लगेगा और ऊपर एक फोर्स लगेगा जिसको आप बोलेंगे FSP, spring force है। अब क्योंकि ये इक्विलिब्रियम में है, इसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा फोर्स नहीं है, तो टेंशन की वैल्यू mg है, ये 3mg है, तो स्प्रिंग फोर्स की वैल्यू 4mg हो जाएगी इस केस में। Now after the string is cut, अगर हम इसका FBD बनाएं after spring is cut, इसका जो हम FBD बनाएंगे तो यहाँ पे हमने स्प्रिंग को कट कर दिया है और जैसे इसका FBD की बात करेंगे नीचे एक फोर्स लग रहा है उस पर mg और ऊपर लगने वाला टेंशन फोर्स आपका सडनली जीरो हो गया है। ठीक है, अब क्योंकि वो फोर्स जीरो हो गया है तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे, हमने सेकेंड लॉ में पढ़ा है जिसको हम कहते हैं कि sigma F net is equal to ma। So ये इक्वेशन अगर हम इस ब्लॉक के लिए लिखेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि सिग्मा एफ नेट यानी कि mg will be equal to ma, ma B, which implies AB acceleration of B just after spring is cut will be equal to g, और इनफैक्ट ये माइनस g बोलेंगे because ये नीचे की साइड में है, तो ये वाला एक्सेलेरेशन जैसे स्ट्रिंग कट की है इस ब्लॉक का एक्सेलेरेशन आपका माइनस g हो जाएगा, है। So acceleration will be minus g for this particular block. Now same काम करते हैं हम इस वाले ए ब्लॉक के लिए। सो ए ब्लॉक के ऊपर जब बात करेंगे तो ए ब्लॉक के ऊपर जो फोर्सेज लग रहे थे, नीचे तो फोर्स लग रहा है आपका 3mg जो कि उसका मास है, और इसके ऊपर जो फोर्सेज लग रहा है स्प्रिंग फोर्स है वो आपका FSP is equal to 4mg ही है। नाउ यहाँ पे लेजीनेस ऑफ स्प्रिंग नाम का एक कॉन्सेप्ट हम कहते हैं, उसके बेसिस पर हम ये कहते हैं कि जैसे स्प्रिंग को आपने कट किया है, इस स्ट्रिंग को आपने कट किया है, स्प्रिंग को पता नहीं चलेगा कि उससे ये यहाँ पे टेंशन ज़ीरो हो गई है, because spring अपना लेजीनेस शो करता है, लेजीनेस बिहेवियर शो करता है। इसका एक्सप्लेनेशन थ्योरी में है, why we do that and all that stuff. तो यहाँ पे हम कहेंगे कि इसका FSP जो ऊपर फोर्सेज है 4mg है, उसे किसी ने बताया नहीं कि नीचे फोर्स कम हो गया तो उसे बैलेंस करना है। इवेंचुअली बैलेंस कर लेगा लेकिन उस इंस्टेंस पे नहीं करेगा। अब इसके लिए अगर हम F net is equal to ma की इक्वेशन लिखेंगे तो ऊपर की तरफ फोर्स है 4mg, नीचे है minus 3mg। Now that will be equal to ma, इसका मास है 3m multiplied by AA। So अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो AA की जो वैल्यू आ जाएगी that will be equal to g by 3। तो ये आपका g by 3 actually upwards होएगा, सो ये आपका एक्सेलेरेशन A होएगा। ऊपर की तरफ g by 3 AB minus g नीचे की तरफ। Now based on this हम ये कह सकते हैं कि option number A which is g by 3 comma g would be the right answer.